हेलो बच्चों, very good evening to all of you. मैं कुमारी सिमरन भारती आप सभी के बीच फिर से कुछ नए प्रश्नों के साथ उपस्थित हूँ। बच्चों, आज के प्रश्न सामान्य ज्ञान से संबंधित हैं। बच्चों, आज का सेशन बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो बच्चों, आप लोग जल्दी से सेशन को लाइक करें, कमेंट करें। तो चलिए बच्चों, हम लोग बढ़ते हैं अपने प्रश्न की ओर। बच्चों, हमारा पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। लक्षद्वीप में द्वीपों की संख्या कितनी है? लक्षद्वीप में द्वीपों की संख्या कितनी है? बताइए बच्चों, लक्षद्वीप में द्वीपों की संख्या कितनी है? Option A thirty two, option B thirty four, option C thirty six और ऑप्शन डी थर्टी सेवन। चलिए बच्चों, जब बात लक्षद्वीप की हो रही है तो मैं लक्षद्वीप के बारे में बता दूं। इसकी राजधानी है ना, लक्षद्वीप की राजधानी बच्चों, राजधानी इसकी कहाँ है? कवरत्ती। इसकी राजधानी कहाँ है बच्चों? कवरत्ती, है ना। बच्चों, ये भारत का सबसे छोटा यूटी है ना, ये यह सबसे छोटा यूटी है, यूनियन टेरिटरी है ना, सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश यही है लक्षद्वीप, है ना। बच्चों, ये कहाँ स्थित है? स्थित, ये स्थित है बच्चों अरेबियन सी में, है ना, अरब सागर, अरब सागर में स्थित है। इसका एरिया कितना है बच्चों, क्षेत्रफल? तो इसका क्षेत्रफल बच्चों थर्टी टू वर्ग किलोमीटर है। इसका एरिया कितना है? थर्टी टू वर्ग किलोमीटर है। अच्छा, अब बात है बच्चों, इसमें बात आती है कि इसमें द्वीपों की संख्या कितनी है। तो बच्चों, इसमें द्वीपों की संख्या थर्टी सिक्स है, यानी कि आपका right option option number C है। क्लियर है? इसका राइट आंसर क्या है बच्चों? ऑप्शन सी, है ना। अच्छा, ये तो बात हुई बच्चों कि भारत की सबसे छोटी जो यूटी है वो लक्षद्वीप है, लेकिन भारत का सबसे बड़ा यूटी कौन है भाई? सबसे बड़ा इंडियन टेरिटरी कौन है? तो लद्दाख है। कौन है? लद्दाख, जो कि जिस जो कि टू थाउजेंड नाइनटीन में बना है, है ना, हाल ही फिलहाल में बना है। तो ये सबसे बड़ा यूटी है। क्लियर है?
चूँकि ये भी पूछ देता बच्चों बहुत बार कि भारत का सबसे छोटा यूटी कौन है, तो लक्षद्वीप है। कहाँ स्थित है, तो अरब सागर में स्थित है, है ना। इसकी राजधानी कहाँ है, तो कवरत्ती है। क्लियर है? चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हम्म। अब है प्रश्न बच्चों, संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन है, है ना। निम्न में से संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन है? प्रश्न संख्या दो। ऑप्शन ए है बच्चों doctor Rajendra Prasad, option B Sachchidanand Sinha, option C Bhimrao Ambedkar और option D A V Ramana. बताइए बच्चों, यहाँ पे बात हो रही है संविधान सभा की अस्थायी अध्यक्ष, तो मैं बता दूं संविधान सभा की पहले जो बैठक हुई थी, है ना, पहली बैठक हुई थी बच्चों, पहली बैठक ये हुई थी आप लोगों को 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को। कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को, है ना। पहली बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को। चलिए यहाँ पे अस्थायी अध्यक्ष की बात कर रहा है बच्चों, तो अस्थायी अध्यक्ष जो थे हमारे वो कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे, है ना, जो कि भारत के पहले राष्ट्रपति भी हैं, है ना। भारत के सब, भारत के सर्व, आज़ाद भारत के सर्वप्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, है ना। अब देखिए, जब पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी, है ना, तो उस दिन जो अस्थायी अध्यक्ष, है ना, अस्थायी अध्यक्ष के रूप में किन्हें चुना गया था? बिल्कुल राइट, उस दिन जो है अस्थायी अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया था ना। ये क्वेश्चन भी आता है कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। लेकिन जब दूसरी बैठक हुई, है ना, दूसरी बैठक कब हुई बच्चों? तो ग्यारह दिसंबर, ग्यारह दिसंबर 1946 को हुई। क्लियर है? तो जब दूसरी बैठक हुई 1946 को, तो उस दिन हमारे देश के लिए, सॉरी, आ, आ, ये संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष चुने जाने थे, तो उस दिन कौन चुने हुए, चुने गए? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। क्लियर है? तो यही चीज़ है कि अस्थायी अध्यक्ष कौन है, तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा है, और अस्थायी अध्यक्ष कौन है, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। अस्थायी अध्यक्ष जो है पहली बैठक में चुने गए और अस्थायी अध्यक्ष जो है संविधान सभा की दूसरी बैठक में चुने गए। क्लियर है? दूसरी बैठक में।
चलिए, और ये हाँ बच्चों यहाँ पे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ये कौन थे भाई? ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, है ना। जो संविधान का जो मेन जो उनका कंस्ट्रक्शन का जो कंस्ट्रक्ट सॉरी कॉन्स्टिट्यूशन का जो कंस्ट्रक्शन है, है ना, तो वो प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, है ना। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बच्चों हमारा प्रश्न संख्या तीसरा है कि किसने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया? किसने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया? बताओ, इसका राइट आंसर क्या होगा? किसने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया? Option A Babur, option B Akbar, option C Mohammad Ghazni, option D इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल बच्चों, मोहम्मद गजनी ने किया था, है ना। मोहम्मद गजनी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? सत्रह बार आक्रमण किया है। समझ में आ रही है मेरी बात? मोहम्मद गजनी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया, सत्रह बार, है ना। बच्चों मोहम्मद गजनी जो था तुर्की मूल का था, लेकिन ऐसे वो अफगानी शासक था, है ना। वो था तुर्की मूल का, मूल रूप से मूलतः तुर्की का था, लेकिन उसने जो है अफगान को भी अपने कब्जे में ले लिया था, है ना। और वो गजनी वंश का शासक था। समझ में आ रही है मेरी बात, है ना। ये बहुत ही विध्वंसकारी शासक था बच्चों, है ना। आ, इसे इसके विध्वंसकारी के कारण इसे जो लोग हैं मूर्ति भंजक के नाम से बुलाते थे। क्या बुलाते थे? मूर्ति भंजक। मूर्ति भंजक किस शासक को कहा जाता है? तो महमूद गजनवी को कहा जाता है ना। बच्चों इसने सबसे बड़ी लूट भारत में जो है दस सौ चौबीस ईस्वी में, दस सौ चौबीस ईस्वी में सोमनाथ टेम्पल में किया था, है ना। सोमनाथ मंदिर है ना गुजरात के काठियावाड़ा में, है, उसी में इसने सबसे ज़्यादा लूट मचाई थी, है ना। उसमें जितने भी पंडित थे उनको मार दिया, है ना। वहाँ जितना सोना था उसको लूट लिया, है। और भगवान की शिवलिंग थी, शिव की शिवलिंग थी, उसे भी उसने खंडन कर दिया था, है ना। तो महमूद गंज गजनवी जो था बच्चों, ये बड़ा ही विध्वंसकारी शासक था, है ना। चलिए बाबर की बात आई है, अकबर की बात आई है, तो बाबर कौन था बच्चों? बाबर था मुगल वंश का संस्थापक था, है ना। मुगल वंश का कौन था ये? संस्थापक था। भारत में मुगल वंश की स्थापना किसने की? बाबर ने किया, है ना। अच्छा अकबर कौन था बच्चों? तो अकबर था इसी मुगल वंश का तीसरा शासक। कौन सा शासक था ये? तीसरा शासक था, है ना, तीसरा शासक था। क्लियर है? चलो मीटर भी गया जो लिखी मैं। बाबर कौन था? फर्स्ट, है ना, फर्स्ट यानी कि ये जो था मुगल वंश का क्या था? मुगल वंश का संस्थापक था। अकबर कौन सा था? थर्ड था, थर्ड नंबर का राजा था ना। और हमारा जो राइट आंसर था बच्चों वो महमूद गजनी था, है ना, जिसने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया, है ना। कभी कभी क्वेश्चन इस तरह से भी आता है कि सोमनाथ मंदिर को किसने लूटा, है ना, बुरी तरह से किसने लूटा, तो सोमनाथ मंदिर को सबसे बुरी तरह से मोहम्मद गजनी ने लूटा था, है ना। ये बचपन से ही इसका ख्वाब था भारत आकर भारत को लूटना मचाना, क्योंकि भारत की सुख समृद्धि से ये बचपन से ही यहाँ की सुख समृद्धि के बारे में कहानियाँ सुनते आ रहा था, है ना। और कब लूटा? तो दस सौ चौबीस ईस्वी में लूटा था। चलिए, इसको मूर्ति भंजक के नाम से भी बुलाते हैं बच्चों। इसे किस नाम से बुलाते हैं? मूर्ति भंजक। हम लोग अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं बच्चों। अगला प्रश्न है बच्चों, गोदावरी नदी का उद्गम स्थल, है ना। उद्गम स्थल का मतलब जो निकलने वाला जो स्थान है ना। तो गोदावरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है भाई? ऑप्शन ए मानसरोवर झील, ऑप्शन बी रोहतांग दर्रा, option C Nashik, option D Jasa Pawa पहाड़ी। बताओ कहाँ है इसका राइट आंसर, क्या होगा राइट आंसर इसका? बच्चों मैं बता दूं, गोदावरी नदी जो है प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, है ना। प्रायद्वीपीय भारत की, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, है ना। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा है कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन है, तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? गोदावरी है। क्लियर है? इसे दक्षिण की गंगा के नाम से भी जानते हैं। इसे किस नाम से जानते हैं? दक्षिण की गंगा। इसे दक्षिण की गंगा के नाम से भी जानते हैं। चलिए बच्चों, गोदावरी नदी का उद्गम स्थल क्या है? गोदावरी नदी का उद्गम स्थल नासिक है। क्या है? नासिक, है ना। महाराष्ट्र के नासिक जिले से गोदावरी नदी निकलती है। समझ में आ रहा है? महाराष्ट्र के नासिक जिले से, ये नासिक कहाँ पड़ता है भाई? तो महाराष्ट्र में पड़ता है, है ना। महाराष्ट्र के नासिक जिले से गोदावरी नदी का उद्गम स्थल है, ठीक है। अच्छा, गोदावरी नदी जो है बच्चों, ये टोटल पांच राज्यों से होकर गुजरती है। कितने राज्यों से होकर गुजरती है? पांच राज्यों से होकर गुजरती है। वो कौन-कौन से राज्य हैं? तो सबसे पहला तो महाराष्ट्र ऑलरेडी यहाँ पे लिखा हुआ है, महाराष्ट्र हो गया एक नंबर में। दूसरा नंबर में बच्चों आप लिख लो छत्तीसगढ़, है ना। तीसरा नंबर में लिख लो आंध्र प्रदेश, सॉरी आंध्र प्रदेश, है ना। चौथा नंबर में लिख लो उड़ीसा, ओडिशा। और पांचवा में लिख दो बच्चों तेलंगाना, तेलंगाना। चलो मैं बोल रही हूँ, अगर नहीं दिख रहा है तो कोई बात नहीं, मैं बोल रही हूँ। महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, है ना, उड़ीसा और तेलंगाना, है ना। ये पांच राज्यों से होकर गोदावरी नदी बहते हुए, और ये कहाँ गिरती है जाकर? ये गिरती है बच्चों बे ऑफ बंगाल में। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। प्रश्न संख्या पाँच, है ना, मिडनाइट मिडनाइट चिल्ड्रेन पुस्तक किसने लिखी है बताओ? मिडनाइट चिल्ड्रन पुस्तक किसने लिखी है बच्चों? ये पुस्तक लिखी है, सॉरी ऑप्शन ए है बच्चों Shobhaa De, option B Salman Rushdie, option C Vikram Seth, option D none of these. बताओ मिडनाइट चिल्ड्रन किसने लिखी है? देखो बच्चों, मिडनाइट चिल्ड्रन जो पुस्तक है ये लिखी है सलमान रुश्दी ने। किसने लिखी है? सलमान रुश्दी ने, है ना। ये इन्होंने 1981 में, है ना, ये पुस्तक लिखी है और ये उपन्यास है बच्चों। ये क्या है? उपन्यास है। समझ में आ रहा है ना? उपन्यास है बच्चों। इसमें जो इसका जो विषय है मुख्य रूप से इस उपन्यास का, वो विषय ये है बच्चों कि भारत में, है ना, भारत के ब्रिटिश उपनिवेशवाद को किस तरह से जो है अंग्रेजों से छुटकारा मिला, सॉरी भारत को ब्रिटिश उपनिवेशवाद से किस तरह से छुटकारा मिला, है ना, ब्रिटिश भारत के विभाजन, है ना, उस समय के बारे में, इन सब चीज़ों के बारे में इस उपन्यास में लिखा हुआ है, है ना। भारत और अंग्रेज़ों के बीच किस तरह से सुलह हुई, है ना, किस तरह से ये लोग हमें आधी रात में आज़ादी देकर चले गए, है ना। तो यही है इस उपन्यास में लिखा हुआ। अगला प्रश्न बच्चों, तापसी पन्नू को किस फिल्म के लिए पुरस्कार दिया गया है? ये सब क्वेश्चन तो आप लोग बता सकते हो, है ना। ऑप्शन ए है छपाक, ऑप्शन बी है थप्पड़, ऑप्शन सी है तानाजी और ऑप्शन डी है ग्रैमी। वही छपाक में तो मुझे नहीं लगता तापसी पन्नू है, तानाजी में भी नहीं है, है ना। तो अब रही अब कौन सा आंसर है? Option B is the right answer, बिल्कुल थप्पड़, है ना। थप्पड़ जो है बच्चों, इसके लिए तापसी पन्नू को है फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है ना। छियासठवें फिल्म फेयर, छियासठवें फिल्म फेयर अवार्ड अवार्ड में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला इनको, ठीक है, बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला। क्लियर है? चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं बच्चों। चलिए प्रश्न संख्या सात, राजतरंगिणी किनकी पुस्तकें हैं? राजतरंगिणी किनके द्वारा लिखी गई है? Option A Chandwardai, option B Vishnu Sharma, option C Kalhana, option D Kalidas. Rajatarangini किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक है, बताइए बच्चों। बच्चों हमारा अगला प्रश्न है, राजतरंगिणी किसकी पुस्तकें है ना? राजतरंगिणी किनकी पुस्तकें हैं? Option A Chandwardai, option B Vishnu Sharma, option C Kalhana और ऑप्शन डी कालिदास है। बच्चों राजतरंगिणी ऑप्शन सी कल्हण और ऑप्शन डी है कालिदास। बच्चों अब बताइए राजतरंगिणी किनकी पुस्तकें है, किनके द्वारा ये पुस्तकें लिखी गई है राजतरंगिणी की? बिल्कुल बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी कल्हण, है ना। ये राजतरंगिणी जो है ये कल्हण के द्वारा लिखी गई है। किनके द्वारा लिखी गई है? कल्हण के द्वारा लिखी गई है, है ना। अब बात आती है बच्चों की राज तरंगिणी जो है इसमें किस बारे में लिखी गई है? तो बच्चों राजतरंगिणी में जो है कश्मीर के राजाओं का वर्णन है। किस देश के राजाओं का वर्णन है? कश्मीर के, है ना। कश्मीर नहीं कश्मीर होता है ना। कश्मीर के राजाओं का वर्णन महाभारत काल से ही है। किस काल से है? महाभारत काल से ही है, है ना। बच्चों राजतरंगिणी का अर्थ ही होता है, है ना, राजाओं का प्रवाह, है ना। चलिए राजाओं की नदी, राजतरंगिणी का अर्थ होता है राजाओं की नदी, हाँ जहाँ मतलब कि बहुत सारे राजा, है ना। इसमें लिखा गया है कि जो है कौन कौन से राजा कश्मीर पर कब शासन किए, है ना, उनका शासनकाल में कैसा रहा कश्मीर का जनजीवन। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग। बच्चों हमारा अगला प्रश्न है, रेशम कीट पालने का अध्ययन क्या कहलाता है? रेशम कीट पालने का अध्ययन क्या कहलाता है?
ऑप्शन ए है pisciculture, option B oenology, option C sericulture, option D apiculture. अब देखो ऑनियोलॉजी तो ऐसे ही कट गया है ना, क्योंकि उसमें कल्चर जो है प्रत्यय नहीं है, तो जब रेशम कीट पालन है तो उसमें जाहिर सी बात है उसमें कल्चर जरूर जुड़ेगा, है ना। बच्चों इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, सेरीकल्चर, है ना। रेशम कीट पालने को क्या कहा जाता है बच्चों? सेरीकल्चर कहा जाता है। अच्छा बच्चों, तो पीसी कल्चर में क्या होता है? पीसी कल्चर में बच्चों पीसी कल्चर जो है मत्स्य पालन से संबंधित है। किससे है? मत्स्य पालन, मछली पालन से, है ना। एपी कल्चर मधुमक्खी से, क्लियर है, मधुमक्खी पालन से संबंधित है। चलिए बच्चों हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हम्म, ये क्वेश्चन जो है बड़ा अच्छा ही प्रश्न है और इसमें बहुत सारे बच्चे फंस भी जाते हैं। उत्तर प्रदेश की शास्त्रीय नृत्य शैली है। उत्तर प्रदेश की शास्त्रीय नृत्य शैली क्या है, है ना? उत्तर प्रदेश की शास्त्रीय नृत्य शैली क्या है? ऑप्शन ए है कथक, ऑप्शन बी है जाट जट्टिन, ऑप्शन सी है यक्षगान और ऑप्शन डी है कथकली। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? हाँ जी बिल्कुल, आप हम बिहारियों को तो पता है जाट जट्टिन कहाँ का है जी? बिहार का। ये ऑप्शन तो ऐसे ही हट गया ना, ये बिहार का मिथिला क्षेत्र का है। किस क्षेत्र का है? मिथिला क्षेत्र का। चलो बिल्कुल राइट बच्चों, इसका जो आंसर होगा उत्तर प्रदेश की शास्त्रीय नृत्य जो है बच्चों वो कथक है। क्या है? कथक है, है ना, कथक। तो आप लोग बोल रहे हैं कथकली, बच्चों कथकली जो है ये केरल का है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कभी। कथकली केरल का है ना, कथकली। और बात रही यक्षगान की बच्चों, तो यक्षगान कर्नाटक का है। यक्षगान कहाँ का है? कर्नाटक का लोक नृत्य। क्लियर है? आप लोग ध्यान में रखो इसको। कथक उत्तर प्रदेश, जाट जट्टिन बिहार, यक्षगान कर्नाटक और कथकली केरल। क्लियर है? आगे बढ़ूं मैं। भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कहाँ है? भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कहाँ है भाई? ऑप्शन ए है यूपी, ऑप्शन बी है कोलकाता, ऑप्शन सी है अफ्रीका और ऑप्शन डी है इलाहाबाद। बताओ कहाँ है?
बिल्कुल बच्चों, हम लोग पहले से ही पढ़ते आ रहे हैं, इसका राइट आंसर क्या होगा? कोलकाता, है ना, ऑप्शन बी कोलकाता, है ना। भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कहाँ है? कोलकाता। लेकिन अगर बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन पूछ देता कि भारत का पहला पब्लिक जू कहाँ है, भारत का पहला पब्लिक जू, पब्लिक जू कहाँ है, तो ये हो जाता बच्चों चेन्नई। कहाँ हो जाता? चेन्नई हो जाता है ना। अब तो आप नेट पर कितना भी सर्च मार लो, यही दिखाएगा कि भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कहाँ है, चेन्नई है, है ना। और उस चिड़ियाघर का क्या नाम था? अन्ना जूलॉजिकल पार्क, है ना। ये भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर में कहा जाता है। बच्चों पहले ये नहीं खोला गया था आम जनता के लिए, लेकिन ये अब आम जनता के लिए खोल दिया गया है, इसलिए इसको बोल रहा है भारत का पहला पब्लिक जू पार्क। आगे बढ़ा जाए, है ना। प्रथम ओलंपिक खेल कहाँ पर हुआ था? बच्चों ये प्रश्न कई बार पूछ चुका है बहुत सारे एग्जाम में। प्रथम ओलंपिक खेल कहाँ हुआ? Option A Greece, option B France, option C Australia और ऑप्शन डी भारत। बताइए बच्चों इसका राइट आंसर क्या होगा? बच्चों हम लोग शुरू से ही जानते हैं कि विश्व में कला के मामले में, साहित्य के मामले में अगर कोई देश आगे रहा है तो वो कौन रहा है? यूनान रहा है, है ना, ग्रीस रहा है, है ना। तो बच्चों इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए ग्रीस होगा। क्लियर है? ग्रीस जो है बच्चों इसे गुरु कहा जाता है, यूरोप का गुरु कहा जाता है ना। यूरोप को जितनी भी कला और संस्कृति सिखाया है, सीखा है यूरोप ने, है ना, वो शायद ग्रीस से ही सीखा है ना। तो भारत का पहला ओलंपिक खेल कहाँ हुआ था बच्चों? ग्रीस में हुआ था ना। ग्रीस की राजधानी एथेंस में हुआ था। और ये कब हुआ था बच्चों? ये हुआ था आपका 1896 में हुआ था, है ना। क्लियर है बच्चों? भारत में अभी तक कोई भी ओलंपिक खेल नहीं आयोजित किया गया। भारत में अभी तक कोई भी ओलंपिक खेल आयोजित नहीं किया गया। क्लियर है? चलिए, कभी भी ऑप्शन में आए भारत ओलंपिक में तो पहले ही वो कट जाएगा, क्योंकि भारत में अभी तक कोई भी ओलंपिक खेल आयोजन नहीं किया गया। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
बच्चों, अब आपका प्रश्न है, प्रश्न संख्या ट्वेल्व, पहिए का आविष्कार कब हुआ? पहिए का आविष्कार कब हुआ? ऑप्शन ए है five thousand B C, option B है three thousand B C, option C है फाइव हंड्रेड बी सी और ऑप्शन डी है वन थाउजेंड बी सी। चलिए बताओ, पहिए का आविष्कार कब हुआ, है ना? बच्चों, इसका राइट आंसर जो है यहाँ पे होगा थ्री थाउजेंड बी सी। देखिए, हम लोग तो अपनी बुक में जब पढ़ते हैं भारत में तो थ्री थर्टी फाइव हंड्रेड आता है बी सी, है ना, ये राइट आंसर आता है। लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है ऑल ओवर में कि पहिए का आविष्कार कब हुआ, तो थ्री थाउजेंड बी सी में हुआ था, है ना। बच्चों, पहिए का आविष्कार जो है नव पाषाण काल में हुआ था। कब हुआ था? नव पाषाण युग में, नव पाषाण युग में हुआ था, है ना, पहिए का आविष्कार। चलिए अब लोग हम लोग अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इंडिगो विद्रोह कहाँ पर हुआ था? इंडिगो विद्रोह कहाँ पर हुआ था? Option A Bengal, option B Maharashtra, option C Bihar, option D UP. बताओ इंडिगो विद्रोह कहाँ पर हुआ था? अच्छा, इंडिगो का एक और नाम है, अगर मैं वो बता दूँ तब तुम लोग बता सकते हो कहाँ हुआ था। इंडिगो विद्रोह नील विद्रोह को कहते हैं बच्चों, नील विद्रोह। बताओ नील विद्रोह कहाँ हुआ था? बिल्कुल, नील विद्रोह कहाँ हुआ था बच्चों? बंगाल में हुआ था, है ना। कहाँ हुआ था? बंगाल में हुआ था, है ना बच्चों। और ये कब हुआ था? 1859 में हुआ था, है ना। और ये विद्रोह जो है बच्चों किसानों को द्वारा किया गया था, है ना, क्योंकि जब अंग्रेज़ों के द्वारा ये दबाव आने लगा कि नहीं नील की खेती करना ही करना है, तो सब अंग्रे सॉरी सब किसान एकजुट होकर उन्होंने नील का बीज बोने से मना कर दिया, है ना। क्योंकि नील की खेती करने से बच्चों उनकी खेतों की जो उर्वरक क्षमता है ना, उपजाऊ क्षमता जो है घटते जा रही थी, बिल्कुल घट जाती थी, शून्य हो जाती थी, है ना। इस दशा में उन्होंने कहा कि नहीं अब हम लोग नील की खेती नहीं करेंगे, है ना। इसी को कहा नील विद्रोह या इंडिगो विद्रोह। क्लियर है? और ये बंगाल से शुरू हुआ था। चलिए बच्चों, अब हमारा अगला प्रश्न है, झारखंड का राजकीय पक्षी क्या है? झारखंड का राजकीय पक्षी क्या है?
ऑप्शन ए तोता, ऑप्शन बी कोयल, सी गौरैया, ऑप्शन डी रोलर। बताओ बच्चों, मैं बता दूं झारखंड का राजकीय पक्षी, झारखंड का राजकीय पक्षी कोयल है। क्या है? कोयल है। ठीक है, चलिए ये तो बात है झारखंड की, हम लोग जान जाते हैं। अब जरा अपने बिहार के बारे में जानते हैं। अच्छा, बिहार की, सॉरी क्या लिखा रहा है ऐसे, चलो मैं बोल देती हूँ, है ना। बिहार के राजकीय पशु, बिहार के राजकीय पशु क्या है बच्चों? पशु बैल है। राजकीय पशु क्या है? बैल है। अच्छा, पक्षी क्या है बच्चों? गौरैया है। यहाँ बिहार की राजकीय पक्षी क्या है? गौरैया। क्लियर है। फूल क्या है बच्चों? यहाँ का राजकीय फूल क्या है? गेंद। यहाँ का फूल क्या है बच्चों? गेंद का फूल है। अच्छा, राजकीय वृक्ष क्या है बच्चों बिहार का? पीपल। क्या है? पीपल है। क्लियर है। कभी कभी बच्चों इन सबसे भी क्वेश्चन आ जाता है ना, छोटे छोटे चीज़ों को हम लोग यहाँ पे नज़रअंदाज नहीं कर सकते। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, है ना। भारत के मसालों का भाग किससे कहा जाता है ना, या फिर भारत में मसालों का बगीचा किससे कहा जाता है? मसालों का बगीचा या मसालों का भाग। Option A Kerala, option B Bihar, option C चीनी, ऑप्शन डी बंगाल। बताइए किससे कहा जाता है? बिल्कुल बच्चों, मसालों का बगीचा तो बिहार को कभी नहीं कहा जा सकता है और ये बंगाल को भी नहीं। मसालों का बगीचा किससे कहा जाता है? केरल को कहा जाता है। किससे कहा जाता है? केरल को कहा जाता है। क्लियर है बच्चों? केरल की राजधानी कहाँ है? इसकी राजधानी तिरुवनंतपुरम है। इसकी राजधानी कहाँ पे है? तिरुवनंतपुरम है। क्लियर है। अच्छा बच्चों, यहाँ पे अभी वर्तमान में सीएम कौन है? चीफ मिनिस्टर। बच्चों यहाँ के चीफ मिनिस्टर जो हैं पिनाराई विजयन है। क्लियर है, पिनाराई विजयन है, है ना। चलिए हो गया बच्चों, आज का प्रश्न यहीं पे समाप्त होता है। तो चलिए अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ इंटरेस्टिंग प्रश्न के साथ। बच्चों अगर आज आपका, आप लोग को आज हमारा क्वेश्चन सही लगा हो, आज का सेशन आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, है ना। और जो भी प्रॉब्लम है आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख कर नीचे दें, ताकि हम उस बेसिस पर आगे का प्रश्न तैयार कर सकें, है ना। चलिए बच्चों, थैंक यू.